Hello everybody, crazy tricks with Mahendra में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपके लिए कुछ vyapam के एग्जाम के आईएमपी क्वेश्चंस लेकर आए हैं, उस पर ही हम डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारा। देखिए, Madhyapradesh में आदिवासी विकास खंडों की संख्या क्या है। देखिए दो तरह का इसका क्वेश्चन आता है। एक आएगा आपके पास Madhyapradesh में विकास खंडों की संख्या क्या है, तो वो आप लगा देंगे जो भी संख्या है। उसके बाद एक आता है Madhyapradesh में आदिवासी विकास खंडों की संख्या क्या है, तो आपको क्या करना है, पहले इस टाइप के क्वेश्चंस को पढ़ना है कि इसमें दिया हुआ क्या है, पूछ क्या रहा है। पता चला आप विकास खंड पूछ रहा है, उसमें दोनों टाइप की दी हुई है और आप आदिवासी वाली संख्या लगा रहे हैं, तो ये ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। तो हम देखते हैं इसमें Madhyapradesh में आदिवासी विकास खंडों की संख्या क्या है, तो इसका आंसर बन जाएगा 89। Madhyapradesh में कितने आदिवासी विकास खंड है, तो वो है 89, ठीक है। किस जनजाति में डहैया खेती का प्रचलन है, किस जनजाति में डहैया खेती का प्रचलन है, तो इसका आंसर आ जाएगा आपका मारिया। मारिया जनजाति के अंदर डहैया खेती का प्रचलन है, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं आगे हम कुछ क्वेश्चन को। Madhyapradesh में कितने शासकीय विश्वविद्यालय हैं। अब यहाँ विश्वविद्यालय तो पूछा उसने, लेकिन उसके बीच में क्या लगा दिया, सॉरी शासकीय तो है लेकिन विश्वविद्यालय हैं, तो हर जो यूनिवर्सिटीज होती है वो आ जाएगी। तो इसमें ये कितनी है टोटल 21। इसका आंसर क्या बन जाएगा 21। नीति आयोग के वाइस अध्यक्ष कौन है? अभी जो प्रेजेंट में है, मेन जो नीति आयोग का अध्यक्ष होता है वो तो पीएम है, ठीक है, लेकिन वाइस जो अध्यक्ष है वो कौन है? आपको सेम नाम दिया है, संजीव कुमार, राजेश शुक्ला, राजीव कुमार, अरविंद पनवाड़िया, ठीक है। तो क्या आ जाएगा इसका आंसर बताइए? इसका आंसर आएगा राजीव कुमार। प्रेजेंट में कौन है, वर्तमान में राजीव कुमार, लेकिन राजीव कुमार से पहले कौन थे? अरविंद पनवाड़िया, ठीक है। राष्ट्रीय किसान आयोग एनसीएफ के अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय किसान आयोग एनसीएफ के अध्यक्ष कौन है? आर के माथुर या असीम गुप्ता, श्री शैलेश या फिर डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। तो इसका आंसर है doctor Swami M S Swaminathan. FIFA के अध्यक्ष हैं, फीफा के प्रेजेंट में वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो उसका वो आंसर है गियानी इन्फेंटिनो, ये फीफा के प्रेजेंट के अध्यक्ष हैं। अब देखिए राज्य में पशुओं में सबसे बड़ी संख्या है, राज्य में अपने एमपी के अंदर जो है पशुओं में सबसे बड़ी संख्या है, तो इसका आंसर बन जाएगा बकरियों की। बकरियों की सबसे ज्यादा संख्या हमारे यहाँ पर है। सबसे ज्यादा शुद्ध कृषि वाला जिला कौन सा? सबसे ज्यादा शुद्ध कृषि वाला जिला तो वो आ जाएगा उज्जैन। उज्जैन कितना पॉइंट? अस्सी पॉइंट बीस परसेंट यहाँ पर शुद्ध कृषि की जाती है। राज्य का सिंचाई की दृष्टि से देश में स्थान है, राज्य का सिंचाई की दृष्टि से देश में स्थान है, तो वो आ जाएगा आपका तेरहवां स्थान है। एम एस डॉस एक क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, तो ये आ जाएगा आपका एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव कैसे होता है? जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव, तो इस टॉपिक पर हमने पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसके अंदर पूरी डिटेल को बताया है, जिला पंचायत अध्यक्ष, जनपद पंचायत अध्यक्ष, सरपंच का किस टाइप से होता है। तो इसका जो सीधा आंसर मैं अब यहाँ पर बता रहा हूँ वो है प्रत्यक्ष रूप से। आप एक बार उस वीडियो को भी देख लीजिए तो आपको ये सारी चीजें क्लियर हो जाएगी।
इनमें से जनपद पंचायत का क्षेत्र है, इस चीज पर भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। गांव, पांच गांव, विकासखंड और उपरोक्त सभी। तो आपका सीधी सी चीजें आप उपरोक्त सभी लगाएंगे, लेकिन ये गलत है क्योंकि उसने सीधा सा उसका क्षेत्र पूछा है तो वो विकासखंड आएगा, क्योंकि जनपद पंचायत जो रहती है वो विकासखंड के अंतर्गत रहती है, ठीक है। Madhyapradesh के प्रथम लोकायुक्त तो कौन थे? तो वो थे आपके पीवी दीक्षित, प्रथम लोकायुक्त। एक डायरेक्टरी बनाने के लिए निम्न में से कौन सी कमांड का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, डायरेक्टरी बनाने के लिए कौन सी कमांड का हम प्रयोग करते हैं, ठीक है, तो वो आ जाएगी आपकी एम के डी आई आर। इस कमांड का हम उपयोग करेंगे एक डायरेक्टरी बनाने के लिए। कौन सी डॉस कमांड एक डायरेक्टरी को डिलीट करने के लिए प्रयुक्त की जाती है? डिलीट करने के लिए, तो उसमें आपकी आएगी डिलीट करने के लिए R M D I R, R M D I R ये डिलीट करने के लिए, एम के डी आई आर ये रहेगी आपकी उसको बनाने के लिए, D E L D I R ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, इसको आप ना करें, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, आपका आंसर बनेगा ये वाला, ठीक है, सी। निम्न में से क्या एक खोज इंजन नहीं है? खोज इंजन तो देखिए गूगल है, पिंग है, ये भी बैठे हुए सफारी, सफारी जो है आपका आंसर बन जाएगा कि सफारी जो है आपका एक खोज इंजन नहीं है, ये आईफोन के अंदर एक ब्राउजर होता है। एक्सेल समीकरण राउंड 20.9452 का मान है, तो इसका आंसर बनेगा 20.95। सीधी सी चीजें, इसका मान आपको याद रखना है। ये जो COMPUTER का हमने क्वेश्चन उठाया है ये पूरे vyapam पूछ चुकी है, वही क्वेश्चन को हमने लिया है, तो ये बहुत ज़्यादा एमपी है, देखते जाइए आगे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhyapradesh में विकास खंडों की संख्या। अभी हमने क्या पढ़ा था, Madhyapradesh में आदिवासी विकास खंडों की संख्या, लेकिन अब क्या पूछा है, विकास खंडों की संख्या। तो देखते हैं इसका ऑप्शन। देखिए यहाँ पर पूछा Madhyapradesh में विकास खंडों की संख्या, तो यहाँ पर वो वाला ऑप्शन भी दिया हुआ है जो कि आदिवासी विकास खंड का था, तो हमें सीधी सी बात है इसको नहीं लगाना है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ विकास खंड पूछा है, तो विकास खंड है हमारे यहाँ 313, तो हमारा आंसर बनेगा ए। दक्षिण की ओर बहने वाली एकमात्र नदी, उत्तर से दक्षिण की ओर बहने वाली एकमात्र नदी है बैनगंगा, ठीक है। Madhyapradesh राज्य में कितने प्रतिशत सिंचाई तालाबों द्वारा होती है? सिंचाई तालाबों के द्वारा हमारे यहाँ पर कितने परसेंट होती है, तो इसका आंसर बन जाएगा आपका 23% सिंचाई हमारे यहाँ तालाबों द्वारा होती है। Madhyapradesh में प्रथम ग्राम न्यायालय कहाँ प्रारंभ किया गया था? प्रथम ग्राम न्यायालय, तो वो आएगा आपका झातला नीमच। वेबसाइट किसका कलेक्शन है? प्रोग्राम, ग्राफिक्स, एल्गोरिथम्स या फिर वेब पेजेस। तो वेबसाइट जो होता है वो एक वेब पेजेस का कलेक्शन होता है, बहुत सारे वेब पेज को मिलकर के एक वेबसाइट बनता है, ठीक है। श्रद्धा किस कृति की नायिका है? श्रद्धा जो है वो किस कृति की नायिका है, तो इसका आंसर आ जाएगा कामायनी। ये भी सीधा सीधा बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन कि श्रद्धा किस कृति की नायक, नायिका है, तो वो आ जाएगा कामायनी। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? उत्पत्ति के आधार पर जो हमारे पास शब्द के कितने भेद होते हैं, तो इसका आंसर बनेगा सीधा 4, ठीक है, ए वाला आंसर हमारा सही है।
जबलपुर में स्थित हैं। क्या स्थित है? सिहोरा जबलपुर में स्थित है। खमरिया है ग्रामीण विकास संस्था है। ये जो खमरिया है यहाँ पर हमारा O F D I ordnance factory है खमरिया के अंदर, ठीक है। और ग्रामीण विकास संस्था भी वहीं पर है, सिहोरा भी जबलपुर में, तो इसका आंसर बन जाएगा डी, उपयुक्त सभी। ओके दोस्तों, थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर Mpgk से रिलेटेड और सारे क्वेश्चन हम उसमें देखेंगे।